नमस्कार, मैं सुमंत कश्यप, ASTRO-VASTU कंसल्टेंट, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज का यह वीडियो birth time rectification अर्थात जन्म समय शुद्धिकरण पर आधारित है। इनका जो जन्म समय हमने लिया है नौ बज के इकतीस मिनट एक सेकंड, ये सेकंड तक, जैसा कि आप जानते हैं मेरे पिछले वीडियोस भी आप लोगों ने देखा होगा birth time rectification पे मैं सेकंड तक टाइम निकालता हूँ। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पिछले BTR वाले सभी वीडियोस का लिंक मैं दे दूंगा, जो लोग नहीं देखे होंगे देख लेंगे। सबसे खास ये वीडियो इसलिए है कि इनके जन्म समय में डेढ़ घंटे का अंतर, यानी इनका कहना था कि लगभग साढ़े आठ बजे से लेके और दस बजे के आसपास तक, आठ साढ़े आठ से लेके दस बजे के बीच तक का डेढ़ से दो घंटे का ऑलमोस्ट। और सबसे बड़ी बात यहाँ मैं आपको बताऊं, ये जो दस नंबर लग्न है ये छः डिग्री का है, और वहीं जब आप इसको साढ़े आठ करते हैं, साढ़े नौ जो मैंने लिया एक घंटा पहले आप करते हैं, तो ये नौ नंबर लग्न हो जाती है। आइए मैं इसको आपको दिखा ही देता हूँ। टाइम यहाँ पे जो नौ इकतीस है इसको आठ कर देता हूँ, तो देखिए नौ नंबर सीधा लग्न बदल जा रहा है। तो सबसे बड़ा काम ये करना होता है कि लग्न हम कैसे डिसाइड करें। तो जो प्रचलित पद्धति है रूलिंग प्लेनेट के द्वारा, जैसा कि ये बहुत ही टाइम टेकिंग काम था, तो मैंने पहले इनका BTR किया, कई बार बातें हुई, चूंकि इनके बारे में जानना होता है, फिर मेरा जो BTR का प्रोसेस है उसमें मैं ASTRO-VASTU को भी शामिल करता हूँ, तो घर के बारे में भी पूछना, जानकारी लेना, तो फिर इससे मदद मिलती है। तो मैं आपको सीधा प्रोसेस बता रहा हूँ जिसको आप अच्छे से समझ सकते हैं। जब ये नौ नंबर मैंने लिया तो इस धनु लग्न की कुछ विशेषता मैंने उनको बताई, ये भी इनसे मैच कर रही थी। और जब साढ़े नौ वाला समय जब मैंने लिया और मकर लग्न की जो मैंने विशेषता बताई, तो उससे भी कुछ चीजें उनकी मैच हो रही थी, कुछ इससे मैच हुई, कुछ उससे मैच हुई। तो देखिए लग्न के आधार पे जो हम विशेषता मैच करते हैं वो सही नहीं हो सकता। रीजन क्या है, यहाँ धनु लग्न का स्वामी जुपिटर होता है, अग्नि तत्व का ये लग्न है, तो ऐसा नहीं है कि सब किसी में ये गुण मिलेगा। यदि जैसे इस कुंडली में लग्न में सूर्य और राहु बैठे हैं तो ये भी जातक के नेचर को प्रभावित करेंगे। यदि यहाँ चंद्र होता तो भी जातक का नेचर प्रभावित होता। लग्न का सबलॉर्ड यदि चंद्र होता और चंद्र जल तत्व राशि में बैठा होता तो ये अग्नि तत्व से सीधा प्रधानता जल तत्व की हो जाती। तो ऐसे मैच करना कई मामलों में सटीक रिजल्ट नहीं देता। तो यहाँ मैंने ASTRO-VASTU के अकॉर्डिंग इनसे बात शुरू की, तो सिर्फ एक पॉइंट ही इस कुंडली से मैच हुआ कि उनके घर के ईस्ट के तरफ से।
ईस्ट से लेके साउथ ईस्ट तक का जो हिस्सा था, वहाँ सूर्य से रिलेटेड वस्तु की उपस्थिति और फिर किचन था और खिड़की थी, रोशनी आने की जगह थी। सिर्फ एक मैच हुआ, बाकी कोई मैच नहीं हुआ। तो जो नहीं हुआ उसको अभी यहाँ छोड़ देते हैं, अगले में जिससे मैच हुआ है वो हम आपको बताते हैं। अब हम साढ़े नौ का टाइम ले लेते हैं, जो हमारा रेक्टिफाइड टाइम मिला है नौ बज के इकतीस मिनट और एक सेकंड का। अब इसके अकॉर्डिंग जो हमने उनसे पूछा कि क्या आपके घर के पूर्व दिशा में फोटो वगैरह है, इन्होंने कहा हाँ। क्या आपके घर के अग्निकोण में किचन है, इन्होंने कहा हाँ। क्या आपके नॉर्थ ईस्ट में हनुमान जी की फोटो है, तो इन्होंने कहा हाँ। क्या आपके नॉर्थ ईस्ट में तीन मंजिल घर है, तो किसी भी हिस्से में, क्योंकि तीन मंजिल है तो आप फर्स्ट फ्लोर पे भी मिल सकता है, सेकंड फ्लोर पे भी, थर्ड फ्लोर भी, नो इशू। क्या जिम का सामान है, इनका क्वेश्चन था हाँ। क्या नॉर्थ में कुछ स्टोरेज है, इनका आंसर था हाँ। क्या जो नॉर्थ वेस्ट की तरफ का हिस्सा है, नॉर्थ से लेके नॉर्थ वेस्ट की तरफ बढ़ते हैं, उधर शनि से रिलेटेड कोई आइटम है, तो इनका हाँ। यानी लगभग बहुत सारे मैंने इनसे प्रश्न किए इनको घर के लेके, और सभी इनका मैच हुआ। तो जब इससे मैच हो गया तो यहाँ पे एक ऑथेंटिसिटी उस कुंडली की तुलना में यहाँ पे बन गई। अभी लग्न को सेलेक्ट करने के लिए रूलिंग प्लेनेट का भी हम प्रयोग करते हैं। मैंने जिस टाइम इनका birth time rectification करना चालू किया, उस टाइम रूलिंग प्लेनेट में जुपिटर भी था, सैटर्न भी था, लेकिन दोनों में सैटर्न ज्यादा पावरफुल था। जैसे अभी यहीं पे करंट का ही देख लीजिए, ये जो ट्रांजिट रूलिंग प्लेनेट यहाँ आ रहा है, यहाँ भी जुपिटर भी आ रहा है और सैटर्न भी आ रहा है, तो इसी का यूज किया जाता है। वैसे यहाँ से मैं नहीं लूंगा चूंकि मैं तो पहले कर चुका हूँ। तो जिस टाइम मैंने किया था उस टाइम शनि ज्यादा पावरफुल था, फिर भी वहां से सिर्फ हम सेलेक्ट नहीं कर सकते थे जब तक जातक प्रेडिक्शन से संतुष्ट ना हो कि हाँ जो टाइम आप बता रहे हैं और जो विश्लेषण आप बता रहे हैं वो मैच कर रहा है। क्योंकि सिर्फ रूलिंग प्लेनेट से टाइम दे देना मेरे हिसाब से सही नहीं है। अब ये जब लग्न क्लियर हो गया तो हमारा काम था, अब इस लग्न में भी आने के बाद ये जो स्टार होते हैं सभी HOUSES के, ये स्टार को फिक्स करना वो भी हमने किया। ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस होता है इसलिए इसको नहीं बताऊंगा आपको। फिर इसके बाद सबलॉर्ड सिलेक्शन का था। अब सबलॉर्ड में ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है सबलॉर्ड। रीजन क्या है कि कृष्णमूर्ति पद्धति में आप जानते हैं किसी भी भाव का रिजल्ट उसका सबलॉर्ड ही देता है। अर्थात यदि किसी भाव का अध्ययन करना है तो उसके सबलॉर्ड का ही अध्ययन करना होगा। जैसे ये कुंडली आपकी कुंडली है और ये कही जाए कि लग्न क्या रिजल्ट देगा, तो लग्न मीन्स लग्न के हम सबलॉर्ड का अध्ययन करेंगे, वो क्या रिजल्ट देगा। ये बहुत ही बड़े बिजनेसमैन है, ट्रांसपोर्ट का इनका अपना काम है, लगभग पचास से ऊपर इनके पास ट्रक हैं और उसका काम इनका चलता है। तो आप देखेंगे इनकी कुंडली से, प्लस ये vastu कंसल्टेंट भी हैं, एस्ट्रोलॉजर भी हैं, ये अपने शौकिया तौर पे ये इसको कर रहे हैं। जो मेरी इनसे बातें हुई, जो कम्युनिकेशन स्किल था, उस अकॉर्डिंग जो लग्न का सबलॉर्ड मर्क्यूरी है वो बहुत ही अच्छा इनको रिजल्ट दे रहा है। और मर्क्यूरी जो हम बात करें कि क्या रिजल्ट दे रहा है, यहाँ से आइए, तो मर्क्यूरी तीन और ग्यारह का स्टार लॉर्ड बनने के साथ साथ छः नौ ग्यारह का भी रिजल्ट दे रहा है। ये इनको घूमना भी अच्छा है, सर्विस प्रोवाइडिंग वर्क है इनका, लविंग एंड केयरिंग नेचर के हैं। मर्क्यूरी यहाँ पे इनके अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छा बैठा। सेकंड का सबलॉर्ड वीनस है, जो खाने का शौकीन जातक को बनाता है, साथ ही साथ जातक की जो वाणी होती है वो इम्प्रेसिव होती है और थोड़ा ही खाएं, कम खाएं, लेकिन अच्छा होना चाहिए। जो भी जिस लेवल में, जिस फाइनेंशियल कंडीशन में, उसके अकॉर्डिंग बेस्ट की ही चॉइस होती है। उसके बाद बात करें इनकी पत्नी को लेके, सेवेंथ का भी सबलॉर्ड मर्क्यूरी बना हुआ है और जो मर्क्यूरी के जो फीचर्स हैं वो इनकी वाइफ में मौजूद हैं। इनके कैरियर की हम बात करें तो टेंथ का सबलॉर्ड देखिए शनि है, इनका ट्रांसपोर्ट का काम है और ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड बिजनेस शनि प्रमुख कारक होता है या शनि से संबंध होना चाहिए। और क्या शनि बिजनेस में अच्छा इनको दे रहा है, तो देखिए धन वाले नंबर आसानी से शनि में भी मौजूद हैं जो इनको धन दे रहे हैं, कोई समस्या नहीं। अब रही बात ये इस ज्योतिष और ऑकल्ट फील्ड में क्यों आई, एक तरफ ट्रांसपोर्ट का काम, दूसरा vastu, ये ऑकल्ट। इनकी महादशा पे आएंगे। इनकी महादशा में केतु है और केतु में अंतर्दशा में जुपिटर है। जैसा कि आप जानते हैं, जैसे दशाएं चेंज होती है जातक पे उसका इफेक्ट आता है। केतु की दशा मर्क्यूरी 2016 तक थी और केतु 2016 के बाद आई है। जैसे ही केतु की दशा आनी है, केतु में देखिए चार और ग्यारह, चार पांच और ग्यारह, चौथा vastu का काम होता है, पांचवा astrology से जुड़ा हुआ है। अपने आप जातक का इंटेंशन उस दिशा में हो जाएगा, जातक की प्रवृत्ति हो जाएगी कि मुझे इंटरेस्ट इसमें लेना है। और यहाँ पे देखिए केतु पंचम में बैठा भी है। मैंने आपसे क्या कहा था, शौकिया, पांचवा भाव किसका है, आपके शौक का ही तो है, तो यही शौकिया ये इस काम को करते हैं। ये तो मिनट लेवल तक था जब हम सब लॉर्ड पे आते हैं। सेकंड लेवल के लिए हम सब सब लॉर्ड जब ये फिक्स करते हैं तो आपका बर्थ टाइम सेकंड लेवल तक चला जाता है। तो ये कैसे फिक्स होता है, सब मून थ्योरी होती है। साथ ही क्लाइंट के जो फैमिली मेंबर्स हैं, घर के छोटे भाई बहन हो गए, बड़े भाई बहन हो गए, संतान हो गया, पत्नी, माता पिता, जिसका भी बर्थ डिटेल्स होगा उस birth डिटेल्स के अकॉर्डिंग भावों को सही किया जाएगा। जैसे आपकी माता जी का यदि birth डिटेल्स है तो उसके अकॉर्डिंग आपके फोर्थ हाउस को सब सब लेवल तक सही किया जाएगा। संतान का है तो आपका पांचवा हाउस सही किया जाएगा। फादर का है तो नाइन्थ हाउस को, छोटे भाई बहन का है तो थर्ड को, बड़े का है तो एलेवेंथ को। इस तरह से दो यदि छोटे भाई बहन है तो तुरंत वाले को हम थर्ड से लेंगे, उसके बाद वाले को फिफ्थ से लेंगे। तो इस तरह से सभी भावों को हम सही करते हैं। ये जेनेटिकल कनेक्शन होता है और सबमून थ्योरी के द्वारा इस लग्न को हम सेलेक्ट करते हैं। लग्न के सब सब लॉर्ड का संबंध इस मून की फैमिली से या मून का जो स्टार है उसकी फैमिली से डायरेक्टली बनना ज़्यादा बेहतर होता है। जब यहाँ तक ये हो गया और इसके आधार पे जब हमने इनको प्रेडिक्शन बताई तो ये काफ़ी मैच हुआ। जो लोग आप में से astrology जानने वाले हैं वो इनके नाड़ी सिग्निफिकेटर चार्ट को भी देखेंगे तो भी आपको पता चल जाएगा। ट्रांसपोर्टर 50 प्लस गाड़ियाँ और astrology से शौकीन आपको आसानी से यहाँ पे दिख जाएगा। vastu कंसल्टेंट का काम, एस्ट्रोलॉजर का काम, ये सारी चीजें इनकी कुंडली में मौजूद हैं। यदि आप मुझसे astrology सीखना चाहते हैं तो 4 मार्च से मेरा वर्कशॉप चालू हो रहा है, पेड ग्रुप है, 3 से 4 महीने का ग्रुप है। उसके बाद 4 महीने का प्रैक्टिस सपोर्ट आपको दिया जाएगा। उसकी ग्रुप में कोर्स करने का फी है 31,000, जिसको आप 3 इंस्टॉलमेंट में दे सकते हैं। यदि आप वन टू वन सीखना चाहते हैं, क्लासेज जूम ऐप पर ही होती हैं, वन टू वन सीखना चाहते हैं यानी आप अकेले सीखना चाहते हैं तो आपको फी देना होगा 51,000। और दोनों ही मोड में प्रैक्टिस सपोर्ट 4 महीने का मिलना ही मिलना है। जब आपका कोर्स खत्म होगा उसके बाद से 4 महीने का। एडवांस ASTRO-VASTU बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये BTR में भी मैं प्रयोग किया और जब तक वो ASTRO-VASTU मैं नहीं लिया होता तो फिर कम समय में आसानी से ये BTR को करना थोड़ा मुश्किल भरा काम होता। और दूसरी चीज, जब क्लाइंट दूसरी जगह है, मैं दूसरी जगह हूँ और उसके घर के बारे में जब आप बताते हैं तो क्लाइंट को और भरोसा होता है कि हाँ, ये मेरा जो टाइम सही किया जा रहा है ये वास्तविक रूप में सही है। क्योंकि मैं मुझसे लगभग ये 2000 किलोमीटर की दूरी पे और 2000 किलोमीटर की दूरी पर आदमी के घर के बारे में बताना, प्लेनेट से रिलेटेड पोजीशन बताना, ऑब्जेक्ट्स बताना, वास्तव में इस विद्या का ही कमाल है। यदि आप एडवांस ASTRO-VASTU सीखना चाहते हैं तो एडवांस ASTRO-VASTU COURSE का फी 51,000 है और बेसिक ASTRO-VASTU का फी 11,111 है। यानी आप बेसिक आगे करते हैं 11,000 तो उसके बाद एडवांस के लिए आपको 41,000 देने होंगे। दोनों एक साथ करते हैं तो 51,000 देने होंगे। आप मुझसे कुंडली विश्लेषण के लिए भी यदि जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। कुंडली विश्लेषण का फी इकतीस सौ रुपये, तीन हजार एक सौ।
BIRTH TIME RECTIFICATION का फी भी तीन हजार एक सौ है, लेकिन दोनों एक साथ आपको लेना है, BIRTH TIME RECTIFICATION और साथ ही कुंडली विश्लेषण, तो आपको फाइव थाउजेंड रुपीज देने पड़ेंगे, यानी पाँच हजार रुपए। मेरा व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ मैं आपको लिख देता हूँ, वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी रहेगा, five times five seven nine two. और भी कई सारे वीडियोस आपको मिलेंगे BTR से रिलेटेड और ASTRO-VASTU से रिलेटेड, vastu से रिलेटेड। मेरे चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कीजिए, शेयर कीजिए और नई नई जानकारियाँ लीजिए। बने रहिए, मिलते हैं कुछ और वीडियोस के साथ। धन्यवाद।